Hello students, welcome again you all. फिर से एक नए वीडियो के साथ मैं आपके साथ हूँ और आज मैं जो पॉइंट्स डिस्कस करने वाला हूँ ध्यान से समझिएगा, ये बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है, यानी कि आपको बहुत सारे मार्क्स मिलने वाले हैं इस वीडियो से, आपको बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर मिलने वाला है जो बोर्ड एग्जाम्स में पूछे जाएंगे। ख़ासतौर से जब अब टर्म वन एग्जामिनेशन की बात, जब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस की बात होती है तो उस समय हम लोग को पॉइंट वाइज पढ़ना बहुत आवश्यक हो जाता है और इस तरीके की वीडियोज़ की ज़रूरत होती है। और आपको उस कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनकी ये जानकारी आपको होनी चाहिए, जिससे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर एक साथ मिल जाता है। तो आज ऐसे ही कुछ टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें से सबसे पहला टॉपिक हमारा है वो है Mutable and Immutable वेरिएबल्स क्या होते हैं, इसके बारे में हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले Mutable वेरिएबल्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अब mutable variable is one whose value may change in place, whose value may change in place. इसका मतलब ये है कि ऐसे वेरिएबल्स जिनका वैल्यू उन्हीं उसके एड्रेस पे यानी उसकी प्लेस पे वैल्यू चेंज हो, तो ऐसे सभी को हम ई Mutable वेरिएबल बोलते हैं। और Immutable वेरिएबल्स क्या होते हैं? Whereas in an immutable variable, variables changes change of value will not happens in the place, ठीक है। Modifying an immutable variable will rebuild the same variable, फिर से दूसरा वेरिएबल बनाता है। अब आपको समझना है इसमें ये कि Mutable वेरिएबल्स वो वेरिएबल्स जिनका जिनके वैल्यू में अगर कोई चेंजिंग किया जाता है तो उसके प्लेस पर ही वैल्यू चेंज होता है, जबकि Immutable वेरिएबल्स में अगर हम कोई चेंजिंग करते भी हैं, अगर करना चाहते हैं तो उसके प्लेस पे नहीं होता है, उसका एक दूसरा लोकेशन एलोकेट हो जाता है। ऐसे सभी को हम लोग क्या बोलते हैं, Immutable वेरिएबल बोलते हैं। अब आपको यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा तो मैं आपके कंफ्यूजन को दूर करने के लिए एक एग्जांपल ले लेता हूँ। जैसे मैंने एक वेरिएबल ले लिया ए और इसमें वैल्यू रख दिया हमने टेन, ठीक है। अब आप सोचोगे कि ये वैल्यू है टेन, अगर मैं ए की वैल्यू को यहाँ पे कुछ इस तरीके से ए की वैल्यू को मैं अगर बढ़ाऊँ, a is equal to a a plus ten अगर कर दूँ तो अभी ए की वैल्यू क्या हो जा रही है आपकी टेन हो जा रही है। अगर आप प्रिंट भी कराओगे तो ए की वैल्यू ट्वेंटी ही प्रिंट होगी, क्योंकि टेन था पहले से और हमने उसमें टेन की वैल्यू प्रिंट कर दिया। अब आप ये सोच रहे होगे कि इसमें Immutable वाली बात कहाँ से आ गई या Immutable वाली बात क्या है, क्या है दोनों चीज़ें, ये समझने की बात है।
अगर मैं ये बात करूँ, कुछ इस तरीके से बात करूँ कि कोई भी जब वेरिएबल आप बनाते हो तो हर वेरिएबल का एक एड्रेस होता है मेमोरी में, क्योंकि वो मेमोरी में ही डेटा स्टोर होता है। सपोज इसका वेरिएबल सपोज कुछ है आपका, तो आप मान लीजिए जैसे इसका वेरिएबल एड्रेस है 101, सपोज है इसका एड्रेस 101 है, ठीक। अब इसका एड्रेस है ए का, जब आप हंड्रेड, 101 एड्रेस की बात करेंगे तो वहाँ की वैल्यू क्या है, 10 है। और मतलब एक मैं बता दे रहा हूँ कि इस तरीके से एक मैं अज्यूम करके चल रहा हूँ, एक सपोज करके चल रहा हूँ कि सपोज ए का एड्रेस है 110, तो जब आप ए की वैल्यू को चेंजिंग करते हो, आप ए की वैल्यू जब यहाँ पे चेंज कर रहे हो तो ए की वैल्यू होगी 20। अब ये जो 20 स्टोर हो रहा है, अब ए का जो एड्रेस है, अब आपका ए का एड्रेस 110 नहीं रह गया। सपोज मान लीजिए जैसे कि आपका ए का एड्रेस, अब इसका ए का एड्रेस सपोज 110 हो गया। तो यानी कि देखिए, अगर ध्यान से समझिए आप, तो जब शुरुआत में जब ए इक्वल टू आपने 10 रखा था तो उसका एड्रेस 101 है, और जब आपने उसकी वैल्यू चेंज की तो उसका एड्रेस भी चेंज हो गया, उसका एड्रेस भी चेंज हो जा रहा है, 110 हो जा रहा है। इसका मतलब ये है कि जब ए का एड्रेस 101 था तो उसी एड्रेस पे हमको वैल्यू चेंज करना था, लेकिन उस एड्रेस पे नहीं हुआ। जैसे ही आपने वैल्यू चेंज किया उसका एड्रेस भी क्या हो गया, चेंज हो गया। It means it's what, it's a what what what, it's immutable variable. What is this? This is the immutable variable, यानी कि उसके उसके जगह पे वैल्यू हम चेंज नहीं कर पाए। उसी अगर इसके उल्टा अगर समझें तो Mutable वेरिएबल्स वो होते हैं जिसमें अगर हम कोई चेंजिंग अगर करें, जैसे हमने यहाँ पे a equal to A plus ten किया, अगर वहाँ पे भी कुछ ऐसा मॉडिफिकेशन करेंगे तो उसके प्लेस पर यानी उसी एड्रेस पे होगा। जैसे 101 अगर है तो उसी प्लेस पर होगा वैल्यू चेंज Mutable के केस में, जबकि Immutable केस में अगर आप वैल्यू चेंज करते हो तो दूसरे वो फिर से रीबिल्ड कर देता है, नया वेरिएबल बना देता है। आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा। मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि पाइथन में Mutable वेरिएबल्स दो ही तीन हैं, जैसे आपका List हो गया, Dictionary हो गया, Set हो गया, ये सब आपके क्या है, Mutable है। बाकी सब Immutable वेरिएबल्स हैं, ठीक है ना। उसके बारे में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे। फिलहाल आपने ये समझ लिया कि Mutable वेरिएबल और Immutable वेरिएबल्स क्या होते हैं। Mutable variables, a mutable variables is one whose value may change in place. अपने ही प्लेस पे अगर वैल्यू चेंज होता है तो Mutable, और अपने प्लेस पर वैल्यू चेंज ना हो, उस जैसे ही वैल्यू चेंज करें कोई दूसरा वेरिएबल बन जाए, दूसरा एक एड्रेस वो ऑक्यूपाई कर ले, तो इसका मतलब वो कैसा वेरिएबल है, Immutable वेरिएबल है। बात का इसका ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। जैसे मैंने एक Immutable वेरिएबल का एक एग्जांपल दिया कि ए एक एड्रेस, एक वेरिएबल है जो 101 पे है, ठीक है, हालांकि ये इसका मैं एक एज्यूम किया हूँ, इसको आप ओरिजिनल मत एड्रेस मान लीजिएगा। ए का एक एड्रेस है 101, तो 101 है, तो अब अगर 101 पे ए है तो उसमें जो वैल्यू अगर हम चेंज करेंगे, अगर वैल्यू में मॉडिफिकेशन करेंगे तो 101 पे होना चाहिए, लेकिन हुआ नहीं ऐसा। जैसे ही हम ए की वैल्यू को चेंज किए उसका एड्रेस भी चेंज हो गया। तो ऐसे को क्या बोलेंगे हम लोग, Immutable वेरिएबल्स बोलेंगे, ठीक है ना। और हमने एग्जाम्पल आपको बता दिया कि देखो ये सब आपके क्या हैं, इम्यूटेबल्स वेरिएबल्स हैं, ठीक है ना। तो ये सब है, चलिए देखते हैं एक एक करके आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो आपको आई होप समझ में आ गया होगा। और इससे एक नंबर का क्वेश्चन या एक से एक से पाँच नंबर का क्वेश्चन आपका यहाँ से बनता है Mutable और Immutable वेरिएबल्स वाले इस, इस पार्ट से। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या होता है, आगे समझते हैं। एक वर्ड आता है सीक्वेंस, ठीक है। A sequence is an ordered collection of items. Sequence क्या होता है? Ordered collection of items indexed by positive integers. अब आप सोच लो कि ऑर्डर्ड, ऑर्डर्ड जो होता है सीक्वेंस, ऑर्डर्ड कलेक्शन जो होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, सीक्वेंस कहते हैं। लेकिन ये भी ध्यान देना है कि उसमें जो होगा इंडेक्सिंग जो उसकी होगी वो पॉजिटिव इंटीजर से इंडेक्सिंग उसकी होती है, जैसे 0 1 2 3 4 आपको मैंने बताया भी है List केस में या String केस में बताया है कि इंडेक्सिंग होता है 0 से स्टार्ट होता है और वो पॉजिटिव इंटीजर होता है। It is combination of mutable and non mutable data types. ये Mutable और नॉन Mutable दोनों टाइप्स का हो सकता है वैल्यूज का, ये कम्बिनेशन होता है, ठीक है ना। Three types of sequence data type available in Pythons are string, list and tuple. String, list और Tuple ये एग्जाम्पल हैं सीक्वेंस डेटा टाइप के, यानी ऑर्डर्ड डेटा टाइप के, ठीक है ना। तो ये ऑर्डर्ड डेटा टाइप या ऑर्डर्ड जो है कलेक्शन जब भी बात किया जाएगा तो समझ लीजिए कि वहाँ पे जो भी डेटा रखे होंगे गए होंगे वो इंडेक्स्ड फॉर्म में रखे गए होंगे और सीक्वेंस में रखे गए होंगे, तो इसी को हम लोग बोलते हैं सीक्वेंस। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आई होप समझ में आ गया होगा आप सबको। देखिए अब String की बात, String आप पढ़ चुके हैं लेकिन मैं फिर से बता देता हूँ। String is an ordered sequence of letter and characters. String में हमेशा क्या होता है, लेटर्स होंगे, कैरेक्टर्स होंगे, ठीक है, और वो क्या होंगे, ऑर्डर्ड होंगे, इंडेक्स्ड फॉर्मेट में होंगे, 0 1 2 3, उनका एक इंडेक्सिंग हो जाता है। They are enclosed in single quotes और डबल कोट्स, ठीक है। सिंगल कोट्स ये गलत लिखा हुआ है, सिंगल कोट्स होना चाहिए वहाँ पे, और डबल कोट्स थोड़ा सा लिखने में दिक्कत हो गया है। सिंगल कोट्स का मतलब ये देखिए दिखा देता हूँ मैं आपको एग्जांपल के रूप में, ऐसे ऐसे जब लिखा जाएगा तो क्या होगा आपका सिंगल कोट्स, और डबल कोट्स की बात की जाएगी तो क्या होगा, ऐसे ये दो बार हो जाएगा, यही चीज़ दो बार हो जाएगा, दो बार, ठीक है ना। तो डबल कोट्स इसको बोलते हैं। The quotes are not part of the string. Quotes जो होंगे, डबल कोट्स हो या चाहे सिंगल, वो String का पार्ट नहीं होगा, इस बात का ख्याल रखें। They only tell the computer where the string constants begins and ends. अगर स्टार्टिंग है तो बिगिंस कर रहा है और एंड वाला जो कोट्स होता है वो क्या कर रहा है, एंड कर रहा है किसका, String का। They can have any character और साइन इंक्लूडिंग स्पेसेस इन देम। उसमें करेक्टर्स भी हो सकते हैं, कोई साइन भी हो सकता है, इवन इंटीजर्स भी हो सकते हैं, नंबर्स भी हो सकते हैं। These are immutable data type. अब देखिए ये एक पॉइंट फिर से आ गया, चूँकि अभी आप पढ़े हैं just. These are immutable data type. इसका मतलब क्या, Immutable का मतलब क्या, जिनकी वैल्यूज़ जो है जब आप चेंज करते हैं तो उसका एड्रेस लोकेशन भी क्या हो जाए, चेंज हो जाए, ऐसे को क्या बोलते हैं हम लोग, Immutable Data Type बोलते हैं, ठीक है ना। Mutable नहीं है ये, Mutable नहीं है, ठीक है। अपनी जगह पे ये चेंज नहीं होता, उसकी प्लेस पे चेंज नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा, उसकी प्लेस में अगर आप उसकी वैल्यू में चेंजिंग करोगे तो उसका लोकेशन भी चेंज हो जाएगा, उसका एड्रेस भी चेंज हो जाएगा। We will learn about immutable data type while leading with third aspects of object. अब इसको हम लोगों ने पढ़ ही लिया है तो इसमें, लेकिन आगे बढ़ने की बात है अब तो String अब समझ में आ गया कि String एक Immutable Data Type, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, कैसे String को रखते हैं सिंगल कोट्स में या डबल कोट्स में, ऑलरेडी आप जानते हो, फिर भी मैं एक बार बता दिया आपको। आगे बढ़ते हैं, Tuple क्या होते हैं, Tuple. अब देखिए ये सब डेटा टाइप्स हैं, आपको मैं शुरुआत में जब डेटा टाइप्स पढ़ाया था सबके बारे में बताया था, लेकिन यहाँ पे एक, एक जो है ओवरव्यू मैं दे रहा हूँ सबके बारे में, और सबको डिटेल में भी मैं एक वीडियो के थ्रू बताऊंगा आपको। Tuples are the sequence sequenced values of any type. देखिए यहाँ पे tuples are what, tuples are sequence of values, ordered है पहली बात, ऑर्डर, ऑर्डर मतलब सीक्वेंस में होगा, यानी इंडेक्सिंग इसमें भी होगी। ऑफ एनी वैल्यू, किसी भी तरीके का वैल्यू हो सकता है लेकिन सीक्वेंस में होगा। And are indexed by integer, and indexed by integer यानी 0 1 2 3 इंडेक्स्ड भी होगा। They are immutable, Immutable है मीन्स what, अगर वैल्यू में चेंजिंग करोगे तो लोकेशन भी उसका क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। Tuples are enclosed in parenthesis, देखो यहाँ पे स्मॉल ब्रैकेट है ना, ये देखो स्मॉल ब्रैकेट, इससे इनक्लोज्ड होता है, जबकि List में क्या होता है, स्क्वायर ब्रैकेट होता है। ध्यान दीजिएगा। We have already seen a tuple in example, पहले भी एग्जाम्पल बताया जा चुका है, लेकिन छोड़ दीजिए इसको, हम आपको बता देते हैं। A tuple is a collection which is ordered and unchangeable.
Tuple is a collection which is order, ordered तो है लेकिन अनचेंजेबल। अनचेंजेबल मतलब Immutable की बात की जा रहा है, किया जा रहा है। Immutable मतलब इसमें वैल्यूज में आप चेंजिंग मतलब उसके प्लेस पे नहीं कर सकते हो। करने का बात नहीं है, करने को तो करोगे लेकिन लोकेशन चेंज हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है, तो उसके प्लेस पे आप वैल्यू नहीं चेंज कर सकते हो। और अगर ये देखा जाए एग्जाम्पल तो देखो यहाँ पे ये एग्जाम्पल है जो कि जहाँ पे Tuple बनाया जा रहा है, और देखिए यहाँ पे कौन सा ब्रैकेट यूज किया गया है, देख लीजिए ऐसा वाला ब्रैकेट यूज किया गया है, ठीक है ना। तो आप इस तरीके से आप समझ सकते हो कि Tuple कैसे, और प्रिंट करने का, जैसे प्रिंट कराते हो वैसे ही प्रिंट कराते हो। आपको List वाला वीडियो मैं दिया ही हूँ, तो आपको आप List वाले वीडियो में भी देखे होंगे कैसे यूज किया जाता है। फिलहाल Tuple के बारे में बहुत डिटेल में नेक्स्ट वाली वीडियो या Tuple के बारे में जो वीडियो बनाऊंगा उसके बारे में आप समझा दूंगा मैं आपको। फिलहाल आप देख लीजिए Tuple कैसे बनता है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Set, Set क्या है? Set आइटम्स आर, चलिए अब Set की बात कर लेते हैं हम लोग। और Set में देखिए दो तीन चीज़ें हैं Set के लिए, बता दूं आपको। Set की ज़रूरत हम लोग को तब पड़ता है, ये भी एक डेटा टाइप ही है, और इसका जब आप टाइप फंक्शन के हेल्प से जाने देखेंगे तो क्लास Set लिख के आएगा टाइप फंक्शन के हेल्प से। लेकिन फ़िलहाल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Set का यूज कब करना है। जब भी आपको ऐसे वैल्यूज़ रखने हैं जिसमें आपको डुप्लीकेसी की ज़रूरत ना हो, मतलब जो है यूनिक हो वैल्यूज़, जो भी वैल्यूज़ हो वो यूनिक हो। क्योंकि जैसे List में अगर देखेंगे तो List में आप डुप्लीकेट वैल्यू जैसे टेन को दो बार तीन बार भी रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे अगर टेन वैल्यूज़ को रखना है तो एक ही बार रखोगे। अगर आप दो बार दे भी दोगे तो वो एक ही बार कंसीडर करेगा, दो बार कंडीशन कंसीडर नहीं करेगा। तो यानी कि duplicacies are not allowed in the set, first point. Second point is what कि ये अनऑर्डर्ड होता है, इसमें इंडेक्सिंग वाली बात नहीं होती है। आप इंडेक्सिंग अगर यूज करना भी चाहोगे तो एरर आएगा, तो इंडेक्सिंग आप यूज नहीं कर सकते हो, तो अनऑर्डर्ड होता है। तीसरी बात देखो, यहाँ पे एक चीज़ है, यहाँ पे जो दिखाई पड़ रहा है अनचेंजेबल, एक्चुअली यहाँ पे अनचेंजेबल मत करना इसको, आप इसको आप ऐसे कर लो कि ये Mutable है, चेंजेबल है, ठीक है ना। इसमें आप कोई वैल्यू ऐड करना चाहते हो या फिर कोई चीज़ यहाँ से रिमूव करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो मैं इस पॉइंट को मैं इसको यहाँ से हटा दे रहा हूँ क्योंकि ये अनचेंजेबल वाली बात नहीं है। यहाँ पे ये क्या है, चेंजेबल है, ठीक है ना, चेंजेबल होगा ये, ठीक। तो Mutable है ये और Mutable Data Type है Set. और Set को बनाने के लिए देखिए करली ब्रेस का यूज़ किया। एक चीज़ तो देखिए बहुत कॉमन है, मैं बहुत डिटेल में तो इन सब चीज़ों के बारे में नहीं बता रहा हूँ आपको, लेकिन बहुत क्लियर एक चीज़ है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ यहाँ पे कि यहाँ पे जैसे अभी मैं अभी बताया List के बारे में बताया, तो List कैसे यूज किया जाता है, स्क्वायर ब्रैकेट में। और देखिए Tuple कैसे यूज किया जाता है, पैरेंथेसिस में, यानी कि स्मॉल ब्रैकेट में। और देखिए Set कैसे यूज किया जाता है, करली ब्रेस में, यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है ना, ये करली ब्रेस में यूज किया जा रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे करली ब्रेस में वैल्यूज रखा जा रहा है। आपको लगेगा एक जैसा, लेकिन एक जैसा है नहीं ये सारा चीज़। इन सब का यूज करने का तरीका ही, ब्रैकेट ही पहले तो चेंज है, तो आप इस तरीके से पहचान सकते हैं कि वो क्या है, List है, Tuple है, Dictionary है या Set है। तो इस तरीके से कर सकते हैं। वैल्यूज आपने रखा, वैल्यू को प्रिंट करा सकते हैं। बहुत डिटेल में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा Set के लिए भी। चलिए Dictionary पे आते हैं। Dictionary आइटम्स आर ऑर्डर्ड, पहली बात ये Set जैसा नहीं होता, ऑर्डर्ड होता है, चेंजेबल होता है यानी कि Mutable होता है, और डज नॉट अलाउ डुप्लीकेट। यानी Set और Dictionary में एक बात कॉमन है कि यहाँ भी डुप्लीकेट्स नहीं अलाउड हैं, लेकिन अनकॉमन क्या है, वो अनऑर्डर्ड होता है, जबकि Dictionary क्या है, ऑर्डर्ड है, ठीक है ना। जैसा आपके यहाँ पे देख सकते हो कि ऑर्डर्ड है और चेंजेबल यानी कि Mutable है, ठीक है। Dictionary items are presented in key and value pairs. ये देखिए यहाँ पे की एंड वैल्यू पेयर्स, और यहाँ पे एग्जांपल भी आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ना, दिस डिक्ट करके एक वेरिएबल बनाया गया, और एक चीज़ और है कॉमन Set और Dictionary में, यहाँ भी करली ब्रेस का ही यूज किया गया है। लेकिन अनकॉमन बात यह है कि Set में केवल और केवल वैल्यू यूज किया गया था, जबकि Dictionary में वैल्यू के साथ साथ की यूज किया गया है, ठीक है ना। की पहले होगा, या जैसे ब्रांड क्या है, की है, और जबकि फोर्ड क्या है, वैल्यू है। तो हर वैल्यू का एक की होगा, जैसे ब्रांड, मॉडल, ईयर, ये आपका क्या है, की की है। और जबकि फोर्ड मस्ट, मस्टैंग और 1964, these are the values, ठीक है ना। Dictionary एकदम अनकॉमन है यूज करने के हिसाब से अगर देखा जाए। हाँ, दो एक चीज़ बहुत कॉमन है Set और Dictionary में कि इसका जो ब्रेस यूज किया जा रहा है वो करली ब्रेस यूज किया जा रहा है, तो इससे कंफ्यूज मत होइए, कंफ्यूजन हो भी नहीं सकता, क्योंकि Set में केवल और केवल वैल्यू यूज किया जाता है, जबकि Dictionary में वैल्यू के साथ साथ आपको क्या यूज किया जा रहा है, की भी यूज किया जा रहा है। और ये की के हेल्प से ही हम वैल्यू को एक्सेस भी कर सकते हैं। यहाँ भी इंडेक्सिंग इसलिए है क्योंकि यहाँ पे की, की का काम कौन कर रहा है, आपका जो है इंडेक्स का काम कौन कर रहा है, ये की ही काम कर रहा है, इसलिए ऑर्डर्ड है। तो ये हो गया आपके Dictionary, ठीक है ना। तो आपको आज हमने ये बात बता दिया, फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं हम लोग सारी चीज़ें। हम आपको बता रहे थे Mutable और Immutable डेटा टाइप्स के बारे में या वेरिएबल्स के बारे में। हमने बताया Mutable वो होते हैं जिनके उनके प्लेस पर यानी उसी के एड्रेस पर अगर वैल्यू चेंज हो जाते हैं तो वो Mutable होगा, और उसके एड्रेस पर वैल्यू चेंज नहीं होते हैं तो वो Immutable होता है। और अगर आप चेंजिंग करना भी चाहते हो तो एड्रेस चेंज हो जाता है। नेक्स्ट हमने बताया कि ये ऑर्डर्ड सीक्वेंस क्या होता है या ऑर्डर्ड कलेक्शन क्या होता है, यानी सीक्वेंस क्या होता है, वो भी बताया हमने आपको। कि हमने बताया कि सीक्वेंशियल जो डेटा है वो String है, List है, Tuple है, Dictionary भी है, जबकि Set क्या है, अनऑर्डर्ड है। इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक, और देखते हैं String हमने बता दिया आपके बारे में, List के बारे में बताया हमने, इनको कैसे यूज करना है वो भी बता दिया हमने। इसके सब के बारे में अलग से एक वीडियो बना के रखा हूँ। List का तो मैं बना के बना ही चुका हूँ, मैं बाकी सबका भी अलग अलग एक वीडियो बना के आपको भेजूँगा। आप सबको ये चीज़ समझ में आ गया होगा। कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमको आप पूछ सकते हो, क्वेरी कर सकते हो। फ़िलहाल अभी के लिए यही इतना ही पॉइंट्स रहेगा। और ये जान लो कि आप इस वीडियो से आपको पाँच से छः क्वेश्चंस बोर्ड के मिलने वाले हैं, तो इसको पूरा ज़रूर देखिए। और देखने के बाद जो है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोस वगैरह के बारे में जानकारी मिलता रहे। और कुछ बच्चे अगर, कुछ स्टूडेंट्स अगर रिक्वायर्ड हैं इस वीडियो के लिए, उनके उनको इस वीडियो का रिक्वायरमेंट है, उनको शेयर भी कर दीजिए। Thank you very much.